असलाम अलेकम कैसी है यूट्यूब फैमली उमीद है कि सब करीज से होंगे तो अभी दुपहर के टाइम था बेटी को स्कूल से लेने के लिए गई थी तो जब वापसी पह जा रही थी तो मैंने देखा कि आसमान बहुत जदा जो है वह बातलों से भराव हुआ और बहुत ज जो हो रहा है तो मैंने कहा कि थोड़ी से वीडियो बना लूँ और आप लों के साथ भी शेयर करूं आप देख सकते हैं कि आसमान का रंग जो है वो कितना बदला हुए है इतने बातल है इतने ज्यादा और यह दुपहर का टाइम है और दुपहर के टाइम में इस तरह लग होए थे और मैं अभी यह देख ही रही थी और सोच ही रही थी और कुछ टाइम बाद इतनी जोहरदार किसम की बारे शुरू हो गई थी लेकिन यह आप देख लें कितने खुबसूरत लग रहे हैं बादल बहुत खुबसूरत लग रहे थे और बहुत इस तरह लग रहा था लेकिन जो है अल्ला ताल्ला ने दुनिया बहुत खुबसूरत बनाई है और ये भी एक खुबसूरत दुनिया का हिस्सा है माशाला अल्ला की खुबसूरती है देखे माशाला कहना चाहिए और अभी मैं बनाने लगी थी बनौफी पाई ये इंग्लिष डिजर्ट है और ये जो है ये जाइजेस्टिव मैंने बिस्केट लिये है ये तक्रीबन हाफ से थोड़ा से जाधा पैकट लिये है और लेने के बाद मैंने इसको एक सी-thru-bag मैं जो है, जिप लॉक बैग जो है उसमें मैंने डाल दिये, अच्छा अब मैं यहां पर चाहती है, तो मैं छॉपर में डाल कर इसको मैं छॉप कर सकती थी, लेकिर मैंने इसको इसलिए नहीं किया, क्योंकि बहुत सारी जो लोग है जिनके पास अगर चॉपर नहीं है, तो फिर, यूज किस तरह करना है इसको तो आप इसको किसी भी बैग में कोई भी जिप लॉक बैग और कोई भी बैग जो है उसमें इस तरह डाल कर तो आप कोई भी हैमर ले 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 या फिर कुछ भी जो चीज रोटी पनाने वाला बेलन जो है वो लेकर तो बस इसको हमने इतना लेकिन इसको बस मैंने थोड़ा सा जो है अच्छे तरीके से लिकवड्य कर लिया और यह मैंने अफना जो मेरे बिसकेट C कीicana जिनको मैंने मैश किया था उसके अंदर मैंने तकरीबं सारवा तकरीबं शामिल किया थोड़ा सा मैं चोड़ा था सिरफ अपनी जो ट्रे सोच की थोड़ा सा मीच ग्रीज करने कि और लेगा चाँ dunnnd ag बस इसको अगर हाथों के साथ भी करें और स्पून के साथ भी तो बहुत एक्वली और प्रॉपरली इसको अच्छे तरीके से दबाने के बाद हमने इसकी लेरिंग करनी है और बटर डालने से जितना अच्छा यह देखें जैसे अब देख सकते हैं कि बिस्किट जो है बिल्कुल उनमें बटर जो है वो कोट हुआ हुआ है लेकिन अगर यही बटर थोड़ा होगा तो बिस्किट ड्राइ लगेंगे तो वो इतने अच्छे तरीके से जूड़ेंगे पड़ेंगे अच्छे तरीके से पिसकिटों के साथ मिक्स करना और उसके क्रम में जब अब बटर लग जा यही तो एसके बाद ऐसे यह देखें इसके किनारे ہے और इस यह सारा मैने किया है तो यह बिल्कुल अच्छे तरीके से ट्रेकर साथ अच्छा सेट हो गया है या कि आप मेरा मैंने इसको और फ्रिजग में रकाटने एक स्ष्वा न्युकरता हैario thankfully स्ष्वा जद बिधा हम एक स्षाटह 15-20hm तो या तो मैंने केले क्ले चुआ वाद केले बाद रखागा अर उसमे लेमन जूस लगा दिया लिमन जूस लगाने से यह होता है कियले जो हैं आप यह ही नगाली ते ही होते है जादा अरसे तक के लिए चल जाते हैं मैं Gabla तो अगले सुबा ये लगाना एक और भाला दिन जो है ये डिजर्ट जो है वह बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा रहे का और ये खराब नहीं होगा और इसका रण कलर चेंज होगा तो इसको थोड़ा सा लेमन जूस लगा दिया था और मैं अब इसको अच्छे तरीके से जो करणा कर तो बस लेकिन मैंने ये रडी तो यूज लिया कैरमल और मैं अब इसको इसके उपर अच्छे तरीके से स्प्राड कर दोगे इसको अच्छे तरीके से करना के जो बनाना है वह कपर हो जाए क्योंकि हमने इसमें कोई स्वीट चीज जो है वह अड़ नहीं कर अभी अभी तक कि सिरफ कैरमल की जो ही सूएटनस है वही होगी और उसी की सूएटनस के साथ ये डिजार जो है वो मजे का बनेगा तो इसलिए कैरमल डालते हुए जिजगना नहीं है बहुत अच्छे तरीके से डालना है बहुत जादा डालना है यह देखें सारा कवर कर दिया थ और त्रणड़ हो जयगा और सेट को सच और यह में डबल करी फिर बार्प काई जुफ बालने के बार आप अजया लीव आ क्रीम को 220 सबीरा के लिए समय मैं tenha आइसिंग है इसको बीट कर लो अुऩा इसको कि इन पीट के बीट करना शुड़ किया और मैं इतना बीट कर안गी कि इसकी अ एक हलकी उट मंहीं चेफना इसमिन आज़ और जब मैं बीटर उठाओं तो वो जो क्रीम है और बहुत कम बीट भी नहीं करना तो बैसे इसको बार-बार मैं चेक करना होगी कि मुझे कितना इसका थिक चाहिए तो बैसे इसको मैंने हलकी स्पीट से हाई स्पीट पर कर दिया था और मैंने इसको मुशल-सल बीट कर रही थी जैस जैसे cream high speed पे जाना शुरू होती है और cream इतियात करने प कुर्छे cream एक्टमसे ठिक हो जाती है और पता भी नहीं चलते यह दखेए जैसे यह मैंने इसको 00.00.00 Davoe तो वų नीचे गिर नहीं रही है वो उससे चीप की हुई है बस मुझे की fifty चाहिए इसकी और बस ये क्रीम जो है वो रेडी हो गई है और अब यहां पर इस्टेज पर अगर आप चाहें तो मैं आपनी क्रीम जो थी वो मैं इस तरह जो है वो डाल लोंगी और उसके बाद पर स्पून के साथ स्प्राइड कर लूँगी अपने च्वाइश है आपकी जैसे आपको पसान दो आवेसे । कर सकते हैं इसको अच्छे तरीके से क्रीम को जो है वो फुली सारे जो है कारमल के ऊपर एड करना है और बहुत जादा करना है क्रीम की अच्छी लियर आनी चाहिए उसके ऊपर अच्छे ठीके से जो है इसको बैग में डाला है इसके रीजन एक यह भी ताकि मेरे किनारे हैं वो प्रॉपर ली जो है एकुली उसके क्रीम जो है वो लग जाए और मैंने अपनी तिकरीबन अंच जो पर लगा दी है कोई designing नहीं कह रही है अभी क्योंकि इसको अभी मैं spoon के साथ spread करूँगी इसको मैंने spoon के साथ अगर लगा दी तो जो caramel था वो भी निकल जाना था सारा तो इसलिए पहले मैंने इसको इस तरह spread कर लिया इसके उपर और अब मैं इसको जो है properly इसको equally distribute कर दूँगे यह बहुत मज़े का मीठा बनता है बहुत नाइस बनता है और यह पाई यह इतना मज़े की होती है और जो लोग बनाना पसंद करते हैं उनके लिए तो यह बहुत मज़े की होगी और यह ज़रूर आप लोग ट्रॉई के जएगा आप लोगो बहुत पसंद आएगी तो बस अब यह इसको मैं अच्छे तरीके से बिल्कुल हलकी हाथों के साथ मैं उसके उपर के उपर क्रीम जो है वो spread कर रही हूँ अअर यह जतना थंदा और चिल्ड इसकी डिजर्ट होता है उतना मज़े का लगता है क्लिकिश में इसमें इसमें कैरमल भी आपना फलेवर आ होता है और बनाना जो है वो तो बहुत मज़े का लगता है इसको उच्छे दरी किस से जब यह इस प्रड हो गया तो उसके बाद मैंने कोई भी चॉकलेट लेकर अगर आपके पस कोई भी चॉकलेट बाहर है कोई इसी भी हो सकती है तो मैंने वो लेकर उसको मैंने कदुकश कर लिया था और ग्रेट के साथ उसको मैंने ग्रेट किया तो बस करेट करने के बाद मैंने इसको और और सारे जो है उसको अप्रकर दी करने के बाद अपनी डेकुरेशन कवेय को रुए आपको जो ँख लगता रहार जैंज नहीं चॉकलेट आपदे उसको डाल सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और दोओं में याद रखेगा अल्ला हफिस